के इस रहस्यमयी प्रकरण में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे शुक्र पर्वत के ऊपर। आप देख रहे होंगे ये शुक्र पर्वत है और इस शुक्र पर्वत पर यदि हम ध्यान करेंगे तो पाएंगे कि कुछ रेखाएं सीधी होती हैं, कुछ टेढ़ी होती हैं। अब इन रेखाओं का महत्व क्या है? कुछ हाथों में ये शुक्र पर्वत ऊंचा होता है और कुछ हाथों में ये शुक्र पर्वत धंसा हुआ होता है। तो भाइयों और बहनों, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जिसके शुक्र पर्वत पर उभार बहुत ज्यादा हो और नीली नीली रेखाएं हो, नीली नीली नसें दिखाई पड़ती हो, ऐसा व्यक्ति चाहे वो स्त्री हो या फिर पुरुष हो, उसमें भोग की भावनाएं अधिक होती हैं और वो देखा जाए तो भोग वृत्ति वाला होता है। बहुत ज्यादा उभरा हुआ पर्वत होने पर यही व्यक्ति स्त्री हो या पुरुष, अपने इन्हीं बुरी आदतों के कारण बदनाम और कलंकित हो जाता है। कई बार यहां पर काले तिल का निशान मिल जाता है। अब काला तिल यहां पर हो, ठीक है, तो ऐसा व्यक्ति जीवन में अपने सेक्सुअल पॉइंट की वजह से बदनाम हो जाता है, चरित्रहीन हो जाता है। और अब यहीं पर विचार करते हैं कि यदि यह समुन्नत है, ऊंचा उठा हुआ है शुक्र पर्वत, परंतु उस पे ज्यादा नीली रेखाएं नहीं हैं, नीले नसों का प्रभाव नहीं है, तो ऐसा व्यक्ति सुखी होगा। गाड़ी, मोटर, वाहन, वैभव और अच्छे मकान का स्वामी होता है, अच्छे बंगले का स्वामी होता है, कोठियों का स्वामी होता है। और ऐसा व्यक्ति सदैव दूसरों की सहायता करने में भी आगे रहता है। यदि यही पर्वत शुक्र पर्वत से जाती हुई कोई रेखा यहां आकर के बृहस्पति की तरफ चली जाए तो ऐसा व्यक्ति भोगी से योगी हो जाता है।
उसकी भोग की जो भावनाएँ होती हैं धीरे धीरे शांत हो जाती हैं और सारे सुखों का, ऐश्वर्यों का भोग करके वो फिर योग की तरफ चला जाता है। देख रहे हैं आप इस पर्वत को, ठीक है। अब इसी पर्वत पर हमें संतानों के पक्ष की बातें भी मालूम होती हैं। क्या है रहस्य संतानों के पक्ष का? तो इसमें ये जो रेखाएं ऐसे होती हैं, सीधी, टेढ़ी और बिल्कुल सीधी, तो जो मोटी रेखाएं हैं इनसे ये पता चलता है कि इतनी संतानें इसके होंगी। और कई बार ये रेखाएं कटी हुई भी होती हैं। मान लो कि दस रेखाएं ऐसे बनी हुई हैं सीधी, परंतु इन्हीं में अगर कोई रेखा कटी हुई है तो वो संतान उसकी नष्ट हो जाती है। ठीक है, पुनः उसी शुक्र पर्वत पर आ जाते हैं। अब देखिए, ये शुक्र पर्वत ऐसा बना हुआ है इस हथेली में, ठीक है। इस हथेली में ऐसा शुक्र पर्वत बना हुआ है, हम आपको निशानी देते हैं, फिर से ध्यान से देखेंगे। यदि इसमें देखिए ये रेखा बन गई, ये रेखा बन गई, ये रेखा बन गई, ये रेखा बन गई, और कई बार बहुत सारी रेखाएं बन जाती हैं, ठीक है। लेकिन पता चलता है कि इतनी रेखाएं हैं तो क्या इतने ही बच्चे होंगे? नहीं भाइयों बहनों, इतनी रेखाओं को देखने से हम भ्रमित हो जाएंगे। अब इसमें जानना है कि जो रेखाएं बिल्कुल स्पष्ट हैं उन रेखाओं के हिसाब से ही संतानें होती हैं, और जो रेखाएं अस्पष्ट हैं, कटी फटी हैं, जैसे कटी हो गई, ठीक है, अथवा जाला हो गया, तो इन संतानों का नुकसान हो जाता है। अथवा कई बार ये होता है कि हम अपने जो वीर्य है उसका संरक्षण नहीं कर पाते हैं और उस वीर्य का पतन कर देते हैं, उस वीर्य को विनष्ट कर देते हैं। अब वीर्य में संतान और जीव भाव रहता ही रहता है, सबसे बलवान होता है वीर्य।
उस वीर्य को यदि हम इधर उधर नष्ट कर दिए तो वो भी संतानों का माध्यम बन जाता है। पता चल जाता है कि ये संतानें हमने अपने भोग वृत्ति के कारण नष्ट कर दी हैं। ठीक है, तो अब इसमें देखा जाए तो स्पष्ट रूप से आप तीन रेखाएं देख रहे हैं। ये देखिए, ये तीन रेखाएं ही आपको दिखाई पड़ रही हैं स्पष्ट। ऐसी अवस्था में तीन बालक होंगे, तीन बच्चे होंगे। अब कैसे पता करें कि कितने पुत्र होंगे और कितनी पुत्रियां होंगी? ये प्रकरण है। कैसे पता करें कि कितने पुत्र होंगे और कितनी पुत्री होंगी? अब यहां पर ध्यान देने की बात है कि यदि ये रेखा थोड़ी बड़ी होकर के मंगल पर्वत की तरफ आ जाए, ये मंगल पर्वत, यहां पर एक मंगल पर्वत है, ठीक है, इस मंगल पर्वत की तरफ यदि रेखा बड़ी होकर के आ जाए तो ये पुत्र संतानों का योग बताती है। और यही रेखा यदि छोटी हो जाए और शुक्र पर्वत पर ही छोटी होकर के रह जाए तो ये स्त्रियों की संख्या यानी फीमेल संतान के बारे में, लड़कियों के बारे में बताती हैं। आप समझ गए होंगे इन संतानों का महत्व। इस शुक्र पर्वत पर बहुत सारे और रहस्य छुपे हुए हैं, आगे हम इस पर चर्चा करते रहेंगे, आप देखते रहिए। तो अगली वीडियो में हम बताएंगे आपको।